आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार, ये हमारा आज का सवाल, आइए इसे हल करते हैं। दिया है कि इन प्रत्येक प्रश्न में एक और दो समीकरण दिए गए हैं। दोनों समीकरणों को हल कीजिए और उत्तर दीजिए। तो पहला समीकरण दिया है दोस्तों तेरह एक्स ऋण आठ वाई धन इक्यासी बराबर जीरो और दूसरा समीकरण दिया है पंद्रह एक्स ऋण पाँच वाई धन पैंसठ बराबर जीरो। तो आइए दोस्तों इस सवाल को हल करके एक्स और वाई का संबंध दिया है तो निकालते हैं एक्स और वाई का मान। तो दोनों समीकरणों को हल करने के लिए दोस्तों अगर इसमें एक्स और वाई दो दो चर दिए हुए हैं तो एक चर को अगर हटा दें तो एक चर का मान ज्ञात आ जाएगा, ज्ञात हो जाएगा। फिर उस जो चर का मान ज्ञात होगा उसका मान रख के दूसरे चर का भी मान ज्ञात कर लेंगे। अगर यहाँ पर आठ वाई है, यहाँ पर पाँच वाई है, इनको बराबर करने के लिए अगर हम पहले समीकरण में, समीकरण एक में पाँच से गुणा कर दें तो ये आठ पंच चालीस हो जाएगा, चालीस वाई। इसी तरीके से अगर समीकरण दो में, समीकरण दो में कितने से गुणा कर दें, आठ से। पहले में पाँच से गुणा करेंगे चालीस वाई हो जाएगा, इसमें आठ पंच चालीस वाई हो जाएगा। और इनमें जब गुणा हो जाएगा उसके बाद दोस्तों इसको हम घटा देंगे आपस में। तो आइए दोस्तों इसे हल करते हैं। पहले समीकरण में पाँच से गुणा करेंगे तो हो जाएगा तेरह पचे पैंसठ एक्स, उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा पाँच अठे चालीस वाई धन इक्यासी में पाँच से गुणा हो जाएगा तो पाँच एक कम पाँच, पाँच अठे चालीस, चार सौ पाँच हो जाएगा बराबर में जीरो। अब इसमें से घटाना है समीकरण दो में आठ से गुणा करके, इसमें आठ से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस एक्स, फिर आठ पंचे चालीस वाई, उसके बाद आठ का पैंसठ से गुणा होगा तो ये हो जाएगा आठ पंचालीस के जीरो हासिल चार, आठ छंग अड़तालीस, अड़तालीस चार बावन, पाँच सौ बीस बराबर में जीरो। अब दोस्तों इसको घटाएंगे जब तो यहाँ पर ये अगर धनात्मक है तो ऋणात्मक हो जाएगा, ऋणात्मक वाला धनात्मक, निशान बदल जाएंगे। तो यहाँ से हल करेंगे दोस्तों, 120 में से पैंसठ एक्स घटेगा तो ये बचेगा 20 और 35 जोड़ करके पचपन एक्स, ऋणात्मक का पचपन एक्स और चालीस वाई धनात्मक ऋणात्मक घट जाएंगे, जीरो हो जाएगा। और ये 520 से जब हम 405 घटाएंगे तो ये कितना हो जाएगा 115, ऋणात्मक का 115 हो जाएगा बराबर में जीरो। आगे हल करेंगे दोस्तों तो ये बनेगा हमारा x बराबर में 115 इधर धनात्मक हो जाएगा और ये ऋण x रहेगा और ये बटे में 55, तो ये ऋण इधर आ जाएगा, तो यानी कि x का मान हो गया 115 बटे पचपन, जिसे हम लिख सकते हैं दोस्तों पाँच से काटेंगे तो ये हो जाएगा तेईस पंचे एक सौ पंद्रह और ग्यारह पचे पचपन, ऋण तेईस बटे ग्यारह हो गया x का मान। इसके बाद हम हल करेंगे y का मान निकालने के लिए, तो इस x का मान समीकरण अगर एक में रख दें तो y का मान ज्ञात हो जाएगा। तो यहाँ पर मान रखेंगे, समीकरण एक पहले लिख लेते हैं। समीकरण एक दिया हुआ है हमारा तेरह एक्स, तेरह एक्स ऋण आठ वाई धन इक्यासी, तेरह एक्स ऋण आठ वाई धन इक्यासी बराबर में जीरो, और यहाँ पर अगर x का मान रख दें तो ये हो जाएगा तेरह गुणे ऋण तेरह ऋण तेईस बटे ग्यारह ऋण आठ वाई धन इक्यासी बराबर में ज़ीरो। आगे हल करेंगे दोस्तों तो ये बन जाएगा, गुणा होगा तेरह और तेईस का। पहले तो आठ वाई उधर दाएँ पक्ष में चला जाएगा और ये धन इक्यासी रहेगा और इक्यासी में गुणा हो जाएगा इस ग्यारह का लघुत्तम के लिए और यहाँ पर धन का निशान होगा, पूरे का लघुत्तम हो गया ग्यारह और ये तेरह और तेईस का गुणा हो जाएगा अंश में तो ये ऋणात्मक होगा। तेरह तीन उनतालीस के नौ हासिल तीन, तेरह दूनी छब्बीस छब्बीस तीन उनतीस, दो सौ निन्यानवे हो गया। इसे आगे हल करेंगे दोस्तों तो ये बनेगा ग्यारह किसमें गुणा हो जाएगा, ग्यारह अठे अट्ठासी वाई हो जाएगा और यहाँ पर ग्यारह अठे अट्ठासी धनात्मक हो जाएगा और ये दो सौ निन्यानवे में से अट्ठासी अब घटेगा। आगे हल करेंगे तो ये बनेगा हमारा अट्ठासी वाई बराबर में दो सौ निन्यानवे में से अट्ठासी घटाएँगे तो कितना बचेगा, ग्यारह बचेगा, दो सौ ग्यारह, ऋण दो सौ ग्यारह हो जाएगा तो वाई बराबर कितना हो जाएगा, ऋण दो सौ ग्यारह बटे अट्ठा। अब दोस्तों ये y का मान हमें ज्ञात हो चुका है और x का मान हमने कितना निकाला था, ऋण तेईस बटे ग्यारह, x का मान आया था ऋण तेईस बटे ग्यारह। अब दोस्तों इनका हर बराबर करने के लिए अगर इसके अंश और हर में आठ से गुणा कर दें तो y के साथ इसका दोनों का हर बराबर हो जाएगा। ये हो जाएगा आठ से गुणा होकर के आठ त्रिक चौबीस के चार हासिल दो, आठ दूनी सोलह, सोलह दो अट्ठारह, ऋण एक सौ चौरासी हो गया और बटे में अट्ठासी हो गया। तो दोस्तों दोनों के अगर हर बराबर हैं, y के भी और x के भी मान में, तो ये हो गया x का मान अट्ठासी अट्ठासी हर बराबर है। तो अंश जिसका बड़ा होगा, यानी कि एक सौ चौरासी और दो सौ ग्यारह में से अंश जिसका बड़ा होगा वह संख्यात्मक मान तो बड़ा हो जाएगा, किंतु इनके साथ ऋण साइन लगा है, ऋण का निशान लगा है, ऋणात्मक निशान लगे होने से जो संख्या ऋणात्मक में होगी लेकिन बड़ी होगी, असल में वह संख्या छोटी मानी जाएगी। तो यहाँ पर y छोटा है x से, जो कि दिया हुआ है विकल्प, विकल्प किसमें दिया है, y छोटा है x से, विकल्प ए हमारा सही है। धन्यवाद।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।